तो गाइज़ हम डिस्कस करेंगे अपनी आज के इस वीडियो में जो भी कैंडिडेट्स जिनका स्टेटस जो है रिज़ल्ट का वो फेल शो हो रहा है या फिर विदहेल्ड शो हो रहा है वहाँ पर, तो आप लोगों को क्या करना चाहिए, उसका सॉल्यूशन आप लोगों को हम आज के इस वीडियो में देंगे। तो आप लोग सबसे पहले तो आप लोगों को पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, मैं आप लोगों को बताऊंगी किस तरीके से आपको क्या करना है, ठीक है। उसके लिए सबसे पहले आप लोगों को जो भी रिवाइज्ड आंसर की, फाइनल आंसर की जो है बार काउंसिल ऑफ इंडिया की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट पर उन्होंने अपलोड की थी, उससे आप लोग अपना जो क्वेश्चन पेपर है उसको मैच कीजिए। आपने कितने क्वेश्चंस ठीक किए थे, कितने नहीं किए थे। अगर आप लोगों को लगता है कि आपने मैक्सिमम फोर्टी क्वेश्चंस उस आंसर की के अकॉर्डिंग सही आ रहे हैं एंड स्टेटस जो है आप लोगों का फेल शो हो रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आप लोगों की मिलेगी। ऐसा नहीं है कि वो आप बिना देखे आप लोगों की आंसर शीट जो होती है उसको ऐसे ही फेल स्टेटस शो कर देंगे, ऐसा कभी भी नहीं होता है। बार बार जो है आप लोगों की ड्यूअल चेकिंग होती है। एक बार अगर आप लोगों का वहाँ पर ये शो कर रहा है कि फेल है तो प्लीज़ आप लोग सबसे पहला स्टेप ये करके देखिए। अगर फिर भी आप लोगों के मार्क्स जो हैं ज़्यादा बन रहे हैं, स्टेटस फेल आ रहा है, तो आप लोगों को जो है थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। Because क्या है जो ये अभी हमारा रिज़ल्ट का प्रोसीजर है, ये ख़त्म होने के बाद all India bar examination की साइट पर आप लोगों को एक रीचेकिंग का फॉर्म देखने को मिलेगा कि रीचेकिंग के लिए आप लोग अप्लाई कर सकते हो, जिस जिसको भी प्रॉब्लम फेस करने को मिल रही है। उससे क्या है आप लोगों को पता लग जाएगा कि आपने जो भी मिस्टेक्स की थी क्या वो ठीक की थी, कहाँ पर आपने मिस्टेक्स की थी। रीचेकिंग के फॉर्म्स भी निकलते हैं, वो देखते हैं वो कब निकालेंगे और उससे आप लोगों को थोड़ी बहुत हेल्प हो सकती है। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था, जब भी कोई एग्ज़ाम होता है तो आप लोगों को छोटी-छोटी जो माइनर चीज़ें होती हैं हम उनका ध्यान नहीं रखते हैं, जो कि रखना चाहिए। आपने कहीं पर अपने रोल नंबर में मिस्टेक की होगी, आपने अपने नेम में मिस्टेक की होगी, एंड आप में से बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे हैं जिसने ना तो अपने कोई फॉर्म फिल करते हुए मिस्टेक की है, ना कोई है उन्होंने अपना ओ एम आर शीट को फिल करते हुए टाइम कोई मिस्टेक नहीं की है, और ऐसे भी कैंडिडेट है जिनका फेल शो हो रहा है। तो आप लोगों को पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। पहला स्टेप आप लोग जो मैंने आप लोगों को बताया है कि रिवाइज्ड आंसर की से अपने क्वेश्चन आंसर्स जो आपने टिक किए थे उनको मैच करिए। उसके बाद जो है आप लोगों का रीचेकिंग का फॉर्म जो है वो उनकी तरफ से आएगा, उसके अकॉर्डिंग जो है आप लोगों को बताएंगे कि फर्दर आप लोगों को किस तरीके से अपनी रीचेकिंग करवानी है जिससे आप लोगों को हेल्प हो सके। एंड मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगी कि पैनिक नहीं होना है इस चीज़ के, आप लोगों को कोई भी टेंशन नहीं लेनी है, इसका सॉल्यूशन भी जल्द ही निकल जाएगा। Because अभी जो है रिज़ल्ट का चल रहा है, जिन्होंने अपना एनरोलमेंट सर्टिफिकेट अपलोड नहीं किया था पहले, अब उनको अपना एनरोलमेंट सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट अपलोड करना पड़ेगा। उसके बाद ही उनका रिज़ल्ट आएगा ट्वेंटी मई को। फिर उसके बाद जो है देखते हैं रीचेकिंग का फॉर्म्स निकलेंगे, फिर आप लोगों को हम बताएंगे, ठीक है। तो अगर फिर भी आप लोगों को कोई भी डाउट है, आप लोगों का रिज़ल्ट नहीं आ रहा है, तो स्टिल आप लोग पैनिक मत होइए। कमेंट सेक्शन में भी आप लोग कोई भी क्वारीज है आप लोग शेयर कर सकते हो। और हमारा एक चैनल है telegram पर लॉ tips के नाम से, उसको भी आप फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर आप लोगों को फाइल्स में लॉ की बुक्स के पीडीएफ्स अवेलेबल हैं एंड जो भी नोट्स है वहाँ पर प्रोवाइड किए गए हैं, ठीक है। तो गाइस होप सो आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो हेल्पफुल लगी then please do like, share and subscribe the channel for more videos. Thank you for watching this video.